कांग्रेस ने हिमाचल में घोषणा पत्र किया जारी, गोबर खरीदने का वादा। महिलाओं को 1500 रुपये प्रति माह, 300 यूनिट मुफ्त बिजली, जनता को 10 गारंटी देने का आश्वासन। हिमाचल के लिए तेज विकास। और डेली पनीर कॉम। हिमाचल प्रदेश चुनाव के लिए कांग्रेस ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया। इसमें कहा गया है कि पहली कैबिनेट बैठक में एक लाख लोगों को रोजगार देने का काम किया जाएगा। कांग्रेस ने घोषणा पत्र में हिमाचल की जनता को 10 गारंटी देने का वादा किया है, जिसमें महिलाओं को 1500 रुपये प्रति माह, 300 यूनिट मुफ्त बिजली और 2 रुपये प्रति किलो गाय के गोबर की खरीद शामिल है। इसके अलावा पार्टी ने पुरानी पेंशन योजना और प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र में 10 करोड़ निधि देने का वादा किया है। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में कहा है कि फलों की कीमत बागवान ही तय करेंगे। साथ ही हर विधानसभा क्षेत्र में अंग्रेजी स्कूल खोले जाने की बात कही गई है। इसके अलावा मोबाइल वैन से हर गांव में मुफ्त इलाज की सुविधा देने का भी वादा किया गया है। वहीं पार्टी ने पशुपालकों से रोजाना 10 लीटर अध खरीद करने का वादा किया है। घोषणा पत्र जारी करने के मौके पर अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के हिमाचल प्रदेश प्रभारी राजीव शुक्ला, प्रदेश कांग्रेस समिति के पूर्व प्रमुख सुखविंदर सिंह सुक्खू, एआईसीसी सचिव तेजिंदर पाल बिट्र और मनीष चतरथ भी मौजूद थे। इसके अलावा छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी मौजूद रहे। पार्टी की चुनाव घोषणा समिति के अध्यक्ष धनीराम शांडिल ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी भाजपा लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरने में नाकाम रही है और उसने पाँच साल पहले किए गए अपने वादे पूरे नहीं किए। शांडिल ने कहा कि यह महज चुनावी घोषणा पत्र नहीं है, बल्कि हिमाचल प्रदेश के लोगों के विकास तथा कल्याण के लिए तैयार दस्तावेज है। हिमाचल हिमाचलियत होम और स्थिर सरकार जरूरी, मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि झूठे वादे करना, झूठी गारंटी देना कांग्रेस की पुरानी तरकीब रही है। किसानों को कर्ज माफी के नाम पर कांग्रेस किस तरह झूठ बोलती रही है, इसका भी गवाह पूरा देश रहा है। मोदी ने कहा कि जब दिल्ली और हिमाचल प्रदेश में भाजपा की सरकार थी तो काम तेजी से चल रहे थे, लेकिन जैसे ही पांच उसके पांच उसके इस चक्कर में पड़ गए और कांग्रेस वाले वापस आए, सारे काम ठप कर दिए। हिमाचल प्रदेश में तेज विकास जरूरी है, स्थिर सरकार जरूरी है। मोदी पंजाब के।